yoga kranti parivar के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। हमेशा की तरह एक बार पुनः मैं आप सभी के सामने लेकर उपस्थित हुआ हूँ योग का एक नया वीडियो। लेकिन आज मैं किसी भी वैकेंसी के बारे में बात नहीं करने वाला हूँ। आज मैं बात करने वाला हूँ कि योग में भर्ती के लिए क्या करें। आज का वीडियो हो सकता है बहुत सारे योग साधक को पसंद ना आए और हो सकता है बहुत सारे योग साधक को पसंद भी आए। जैसी जिसकी सोच होगी उस हिसाब से वीडियो आपको अच्छा और ख़राब लगेगा। चलिए शुरुआत करते हैं। योग में भर्ती की बात हम आज करने वाले हैं। अभी तक हमने जो भी तरीका अपनाया, या तो हम भर्ती के लिए सोशल मीडिया के माध्यम से प्रचार प्रसार करते रहे, हमने सोशल मीडिया के माध्यम से, ट्विटर के माध्यम से योग भर्ती के लिए प्रयास किया, लेकिन कोई भी प्रभाव नहीं पड़ा। दूसरा, हम लोग कई बार राजनेताओं से मिले, भर्ती के लिए प्रयास किया, लेकिन कोई भी प्रभाव नहीं पड़ा। और मुझे लगता है इस तरह से कोई भी प्रभाव पड़ता भी नहीं है, क्योंकि जिसने कंप्यूटर की पढ़ाई की है वो कहेगा कंप्यूटर की वैकेंसी आना चाहिए, वो भी सरकार से मिलेगा। जिसने इलेक्ट्रॉनिक की पढ़ाई की है वो कहेगा इलेक्ट्रॉनिक फील्ड में गवर्नमेंट वैकेंसी आना चाहिए, वो उस ओर प्रयास करेगा। लेकिन सरकार क्या करे, सभी अपनी अपनी मांग करेंगे। जैसे कुछ समय पहले बैंक की जो बच्चे तैयारी कर रहे थे उन्होंने हड़ताल की थी। मध्य प्रदेश में अतिथि शिक्षकों ने भी हड़ताल की थी कि योग की सॉरी योग की नहीं, प्राथमिक शिक्षक की परमानेंट वैकेंसी आए, तो उन्होंने भी धरना प्रदर्शन दिया, उन्होंने भी सरकार को ज्ञापन दिए, सोशल मीडिया के माध्यम से प्रयास किया। लेकिन सरकार क्या करे, क्योंकि सभी जो है अपनी अपनी फील्ड की भर्ती की मांग करते हैं। सरकार क्या करे, कितनी भर्ती लाए, किसकी बात सुने, किसकी ना सुने। इसलिए सरकार भी परेशान होती है और हम भी परेशान करने का काम करते हैं। अगर हमें सच में भर्ती भर्ती के लिए प्रयास करना है, भर्ती करवानी है, तो हमें प्रयास करना पड़ेगा, लोगों को आवश्यकता दिखानी पड़ेगी। और कहते हैं आवश्यकता आविष्कार की जननी है।
अभी के समय में योग की आवश्यकता है, सभी योग को स्वीकार कर रहे हैं, कोई भी योग का विरोध नहीं कर रहा है। और अगर हम ऐसे समय में योग को परमानेंट करवाने का प्रयास करते हैं तो शायद से ज़्यादा अच्छा होगा। इसके लिए करना क्या है? पहला मैं एक और प्रयास आपको बता रहा हूँ कि करना क्या है। जैसे अभी दैनिक भास्कर जो है एक सर्वे कर रहा है, स्कूल खुलें तो कैसे खुलें, इसमें दस प्रश्न दिए गए हैं। दस में से नौवें नंबर का जो प्रश्न है सिर्फ आपको वही भरना है। उसमें दिया हुआ है फर्स्ट पीरियड योग विषय के रूप में लागू किया जाए। अगर फर्स्ट पीरियड योग विषय के विषय के रूप में जो है लागू किया जाए या फर्स्ट पीरियड योग का पढ़ाया जाए, उसमें जो दिया है, इस पर हम क्लिक करते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा लोग क्लिक करते हैं। आप भी क्लिक करिए, अपने दोस्तों से भी क्लिक करवाइए, अपने परिवार के जितने भी मोबाइल हैं उनसे भी क्लिक करवाइए। तो सर्वे में आएगा कि बहुत सारे पेरेंट्स जो हैं वो ये चाहते हैं कि यदि स्कूल प्रारंभ होते हैं तो फर्स्ट पीरियड योग का रहे। फिर योग सिखाने के लिए भर्ती किसकी होगी? योग टीचर ही करेंगे ना, या पीटी टीचर करेंगे? मतलब कहीं ना कहीं हमारा जो है प्रभाव पड़ेगा, क्योंकि ये आपकी मांग नहीं है, ये किसकी मांग है? पेरेंट्स की मांग है। जब आप प्रयास करेंगे तो इस तरह तो सभी अपने हिसाब से स्वार्थी होते हैं, सरकार भी जानती है कि सभी स्वार्थी हैं, सब अपने अपने फील्ड के लिए प्रयास करेंगे। लेकिन ये सर्वे बताएगा कि पेरेंट्स चाहते हैं कि फर्स्ट पीरियड जो है वो योग के लिए हो। तो ये मांग जो है वो सरकार को लगेगा कि पेरेंट्स कर रहे हैं, तो ज़्यादा प्रभाव पड़ने वाला है, इस बात का ध्यान रखें। और अब आप में से बहुत सारे लोग कहेंगे कि दैनिक भास्कर जो है वो अकेले सर्वे कर रहा है, इससे क्या प्रभाव पड़ना है। तो मैं आपको बता दूं, किसी भी चीज़ की आवश्यकता जो है वो सरकार को कौन बताता है? न्यूज़पेपर, मीडिया यही बताती हैं। किस चीज़ की डिमांड है वो यही बताती हैं। न्यूज़पेपर, मीडिया यही जो है किसी चीज़ को बनाते हैं, यही किसी चीज़ को गिरा देते हैं। इस बात का आप सबको ध्यान रखना होगा। इनके सर्वे पर सभी की नज़र होती है।
तो ये तो हमारी एक डिमांड हुई। पहले शारीरिक शिक्षक जो है, शारीरिक शिक्षक कहें या फिर हम कहें कि शारीरिक शिक्षा के रूप में पीटी की जो है आवश्यकता नहीं होती थी, बहुत सारे लोग पीटी का विरोध करते थे। लेकिन जब पीटी स्टार्ट हो गई तो फिर वो बुधवार और कई स्कूल में शनिवार को अनिवार्य रूप से करवाई जाने लगी। फिर कहीं पर उसका भी विरोध नहीं हुआ और वो जो है एक बार प्रारंभ हुई तो बंद नहीं हुई। ऐसे ही यदि फर्स्ट पीरियड योग विषय के लिए दे दिया गया कि फर्स्ट पीरियड में बच्चों को योग कराया जाएगा, तो ये जो है एक प्रथा के रूप में बन जाती है। जब कोई भी चीज़ लंबे समय तक चलती रहती है तो वो एक प्रथा बन जाती है। तो प्रथा के रूप में जब कोई चीज़ चालू हो जाती है तो बंद करवाना बहुत ही कठिन काम हो जाता है। तो पहले प्रारंभ हो जाए, फिर बंद करवाना बहुत कठिन काम हो जाएगा। और फिर जब बंद नहीं होगी तो धीरे धीरे करके एक विषय के रूप में भी पढ़ाया जाने लगेगा और धीरे धीरे करके भर्ती भी होने लगेगी, फिर परमानेंट भर्ती भी होने लगेंगी। पर ध्यान रखें, आवश्यकता दूसरों से दिखानी है, स्वयं से नहीं दिखानी। स्वयं से दिखा रहे हो तो कोई प्रभाव नहीं पड़ना है, वो सिर्फ स्वार्थ हो जाएगा। जब योग मान लीजिए लागू हो गया फर्स्ट पीरियड के रूप में कि फर्स्ट पीरियड जो है वो सिर्फ योग के लिए होगा, तब हमारी जंग खत्म नहीं होती है। हमें उसको आदत के रूप में लाना है, हैबिट लगानी है लोगों को। और हैबिट कब लगेगी? हैबिट तब लगेगी जब व्यक्तियों को आप साथ में लाभ बताओगे, उनके जीवन से जुड़ी चीज़ों के साथ में योग को बताओगे, योग को जोड़ोगे उनके जीवन से, तब प्रभाव पड़ेगा। वर्तमान समय में कोरोना है तो कोरोना से किस तरह से योग लड़ सकता है, योग के माध्यम से किस तरह से हम जीत संग, जंग जीत सकते हैं, ये आवश्यकता हमें दिखानी होगी। जब आदत लग जाती है ना तो किसी चीज़ को छोड़ना आसान नहीं होता। जैसे पहले हमें शौक में चाय पिलाई गई, लेकिन अब उस चाय की हमें हैबिट हो गई, आदत हो गई, हम चाय कर भी नहीं छोड़ पाते। तो ऐसे ही हमें योग की आदत व्यक्तियों को डालनी है, फिर उनके जीवन से जुड़ी हुई चीज़ों के माध्यम से जोड़ना है कि लोग इसका बेनिफिट समझने लगें, इसको हैबिट में लेके आ जाएं, बच्चे भी हैबिट में लेके आ जाएं कि फर्स्ट पीरियड जो है वो योग का होना चाहिए, फिर बच्चे भी डिमांड करें, कहीं जाकर फिर परमानेंट योग टीचर की भर्ती होगी। इस बात का ध्यान रखना होगा हमें।
अभी जो है दैनिक भास्कर का सर्वे है, इसमें हमें साथ देना है, फिर आगे जो भी सर्वे हो उनमें भी हमें साथ देना है, इसी तरह से कार्य करना है। दैनिक भास्कर के सर्वे की जो लिस्ट है या फिर जो हम कहें लिंक है, वो मैं लिंक आपको जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहाँ से आप फॉर्म भर सकते हैं। कुछ लोगों को वीडियो ख़राब लगे लगेगा, उनसे मैं क्षमा चाहता हूँ। जिनको अच्छा लगे उनको मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ। अभी के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।